राम राम संग्वारी हो मैं रिशिसा हूँ उडाना इस एकडमी के e-learning प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत करता हूँ बात कर रहे थे हमें 36 गड़ के समान्य अध्यन के विभिन MCQs की जिस पर हम देख रहे थे वर्तमान में जो परिच्छा होने वाली है और अगामी जो परिच्छा होंगे उसके लिए जो महत्पून सावित हो सकते हैं ऐसे प्रश्णों पर इस वीडियो में हम बात करेंगे पहला प्रश्ण इस वीडियो का 36 गड़ में अध्योगिक निती लागू है जब हम पढ़ते हैं 36 गड़ में पॉलिसी तो पॉलिसी पढ़ने से पहले आपको समझना पड़ेगा 36 गड़ में इंडस्ट्री अब जब हम इंडस्ट्री पढ़ते हैं तो इंडस्ट्री में हम कि उद्योग जो है उसको दो भागों में बाटा जा सकता है एक को बोलते हैं अधारभूत उद्योग, core sector industry और एक जो है ठीक opposite form में जो अधारभूत की सिरेणी में नहीं आता है कहने का मतलब non core sector industry core sector industry, ऐसे industry को बोलते हैं जिसके raw materials और जिनके लिए infrastructure हमारे यहां fully available है और जिस industry को लगाने से या उसके लिए हमको raw materials आराम से मिल जाता है और उस industry का विकास जो है वो उस raw materials के basis पर infrastructure डेवलाप करके किया जा सकता है तो core sector industry में कुछ याद नहों तो आपको याद रहना चाहिए जैसे आप भारत सरकार के द्वारा देखेंगे तो भारत सरकार में 8 industry core sector industry है वैसे 36 गड़ में है 4 industry core sector industry जिसमें सामील होता है ताप इद्दू सहयंतर thermal power project जीतने भी thermal power projects होंगे वो सब core sector industries है नमबर दूसरा इस पात सहयंतर इस्टिल प्लांट्स हमारे राज्य में जीतने भी इस्टिल प्लांट्स है वो core sector industry है aluminum सहयंतर प्रदेश में जीतने भी aluminum सहयंतर इस्थापित होंगे वो सब के सब core sector industry होंगे और चोथा सीमेंट सयंत्र प्रदेश में जितने भी सीमेंट सयंत्र इस्तापित होंगे वो कोर सेक्टर इंडस्ट्री होंगे इस चार को ही 36 गड़ में अधार भूत उद्योग कहा जाता है इसके अलावाद जीतरी इंडस्ट्री आएंगी वो सब के सब नौन कोर सेक्टर में अधार न सुनते होंगे पुर्सक्टर इंडस्ट्रीर इंडस्ट्री है पहले ही बोला कि इसके लिए इंडस्ट्री के लिए को चलने के लिए क्या चीए गच्चा-पधार्थ इस पात को चलने के लिए बॉक्साइड चाहिए और सीमेंट के लिए चुना-पत्थर चाहिए हमारे हैं तो गौँर्मेंट ने इसके विकास के लिए काम-करने की जरुत है क्योंकि यह हमारे यहार माँ माटेरियल्स के लिए उपमें एवलेबल है तो इसका विकास हो ही रहा है लेकिन ये जो है हमारे structures नहीं है तो इसके विकास के लिए government को क्या बनाना है policies तो अब बात आता है यहीं पर policy मतलब आप ही अपने आपको सोचिए आप policy या नीतियां अपने लिए तब बनाते हैं जिस चीज में आप कम जोर हो जैसे मान लिजे मेरा जो है 36 गड़ी strong है तो मैं उसके लिए कभी नीति नी बनाऊंगा कि मोला इसा इसे पंड़ना है अम मान लिजे मोर बाकी subject कम जोर है तब मैं उन लोग के लिए नीति बनाऊंगा तो हो सासन इसके लिए नीतिया बनाना सुरू की पॉलिसी अब बनाई तो पॉलिसी अब इसी नीतियों को हमको दो रूपों में ध्यान देना है डवर्मेंट जो है वो पॉलिसी बनाई है उसको कब से कब तक होता है एक April से 31 मार्च के बिच तो कुछ पॉलिसीज जो है हमारे यहां इस अवधी में लागू है मतलब एक अप्रश 31 मार्श की अवधी के लिए हम बने कप थे एक प्रदेश की रूप में हमारी स्थापना एक नवंबर 2000 को तो कुछ नीती जो है एक नवंबर से सुरुआते एक साल कब होगा 31 अक्टूबर तो प्र कौन से एक अप्रेल से 31 मार्च के लिए ऐक नवंबर से एक अप्रेल स्थापना की बात करें तो एक पॉलिसी है ग्रामोध्योग निती ग्रामोध्योग निती गरमेंंट के दवारा एक अप्रेल 2016 से 31 मार्च 2021 के लिए लागू था पांच वर्स की निती थी दूसरा एकस्पायर हो गे मार्च हो निकल गे 22 चला था भी ठीक दूसरा सौरूर्जा निती सौरूर्जा निती प्रदेश में एक अप्रेल 2017 से 31 मार्च 2021 तक लागू है दस वर्सी निती तीसरा लॉजिस्टिक पार्क निती और ये निती हमारे यहां एक अप्रेल 2018 से 31 मार्च 2023 के लिए लागू है ये तीन नितियां है वर्तमान गौर्मेंट की जो एक अप्रेल से 31 मार्च के अधी के लिए है वही और निति की बात करें जो एक नमंबर से 31 अक्टूबर के लिए है जिसमें से एक आप सुने होंगे वो भी एक्स्पायर हो गया है लेकिन याद रखना है आटो मोटिव उद्योग निति और आटो मोटिव उद्योग निति हमारे यहां एक नमंबर 2012 से 31 अक्टूबर 2017 तक लागू रहा यह भी एक्सपायर ही है दूसरा क्रिशी एवं खाद्य प्रसंस करन निति और यह हमारे यहां 1 नमंबर 2012 से 31 अक्टूबर 2019 तक लागू रहा है फिर सरकार ने और नईक क्रिशियम खादे प्रसंस करा निती नहीं बनाई है यहीं पराके खतम हुआ है और तीस राज जो मोस्ट आई एमपी है वो है अध्योगीक निती 36 गवर्मेंट की इंडस्ट्रियल पॉलिसी और यह अध्योगीक निती 1 नमंबर 2019 से 31 अक्टूबर 2024 की अध्योगी के लिए लागू है इसी अध्योगीक निती की कुछ विशेस्ता हम देखते हैं तो इसी अध्योगीक निती में 200 फूट पार्क बनाने की बात कही गई है एक विशेस्ता है इसकी दूसरी बात कही गई है कि उद्यम को बढ़ाने के लिए हमारे प्रदेश में और प्रोसाहित करने के लिए अध्योगीक पुरुसकार योजना की सुरुवात की गई जो पांच स्रेणी में दी जाती है यहां से प्रश्न पूछा जा सकता है और चतिस गड़ के विकास खंडों को अध्योगीक विकास के अधार पर चार भागों में बाटा गया है विक्सित विकास खंड अलप विक्सित विकास खंड पिछडा विकास खंड अती पिछडा विकास खंड तो चार केटेगरी है तीन पॉइंट ध्यान देना है फूट पार कितने सापित के जाने हैं 200 ये बात 5 श्रेणी में अद्योगी क्पुरुसकार योजन ये और तीसरा चार क्रेटेगरी विकास खंडों के अद्योगी विकास के अधार पर और प्रशन में यही पूछा गया है क्या पूछा है प्रशन में 36 गड़ में अद्योगी क सामिल नहीं है मैंने अभी थोड़े दिर पहले आपको बताया कि 36 गड़ में चार इंडस्ट्री अधार भूत्या कोर सेक्टर इंडस्ट्री कहलाता है तापिदुस सयंत्र इस्पाथ सयंत्र सीमेंट सयंत्र और इलुमिनियम सयंत्र आप इसका अंसर हमको कमेंट करके अगला प्रश्णा है प्रदेश का वृषद अध्योगी क्षेतर लहीं है अब वृषद अध्योगी क्षेतर जानने के लिए आपको सी इत्र जानना पड़ेगा और हमारे यहां जो भी अध्योगी क्षेतर है मुख्यता वृषド के रूपमें तो वह इंडस्पूर कहने का मतलब बिलासपूर, ये दूर्ग और ये रायपूर, बिलासपूर डिविजन में वर्तमान में 6 जी ले आते हैं, मुगेली, गोरेला पिंडरा मरवाही, बिलासपूर, कोरभा, जानगीर, चांपर, रायगड, दूर्ग डिविजन में वर्तमान में 5 जी ले आते हैं, यह कबिरधाम, यह राजननगाओं, बेमेतरा, दूर्ग और बालोत, राइपूर डिविजन में पांच जीले आते हैं, धमतरी, राइपूर, बलोदा बजार भाटापारा, गरियाबान और महासमुद। वरतमान, चतिस गड़ में पांच व्रिहद और द्योगिक छेतर है, आर्थिक सर्वेक्षन इकिस बाइस के अनुसार, और पांच में से, वो जो पांच है, वो मिडिल में ही हैं, दो राइपूर डिविजन के राइपूर जीला में हैं, दो बिलासपूर डिविजन के जीला, जो बिलासपूर डिविजन के बिलासपूर जीला में दो है, वो है, सिरगिट्टी, और सिलपहरी, और जो दुर्ग डिविजन के दुर्ग जीला में एक है, बोला, वो है, बोरई, अब व्रिहाद और द्योगिक छेतर का मतलब, आप समझते होंगे, को यह कैसा, दो सो हेक्टेर से अधीक है, तब वहाँ व्रिहाद और द्योगिक छेतर कहलाता है, कहने का मतलब इस पाचों का जो जियोग्रफिकल एरिया है, गौर्मेंट जो एलोट की है, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के लिए, वो दो सो हेक्टेर से अधीकों, तो सबसे बड़ा मैं कौन है, तो सिल्टरा, मैकजिमम, पाचो में सबसे बड़ा अध्योगिक छेत्र, अब व्रिहाद तो 5 है, लेकिन सबसे बड़ा पूच दिया तो उत्तर होगा, सिल्टरा, तो इस प्रश्न का हमारा उत्तर क्या होगा? प्रदेश का व्रिहाद आध्योगिक छेतर नहीं पूछा जा रहा है, नहीं है, उरला तो पढ़ है, बोरै भी पढ़ है, सिल्पहरी भी पढ़ है, मज़द तीनों तो है, तो आप संडी ही बचा, नहीं है, मतलब हमारा उत्तर क्या होगा? इन में से कोई नहीं, अगला प्रस्ण है हमारा, सुक्षम अध्योगीक छेत्र है, त ताकि ऐसे छेत्र में इस्थापित होने वाले उद्योगों को जो अधोसर रचना चाहिए वो उपलब्द हो जाए और अद्योगिक विकास हो साथ में रोजगार के नए आउसरों का सीजन हो चतिसगर के जीडीपी का आकार बढ़े चतिसगर में समाजिक समानता इस्थापित हो इसलिए अद्योगिक छेत्र इस्थापित के जाते हैं अब छेत्र फल के नुसार ये जो अद्योगिक छेत्र है वो चार प्रकार के होते हैं एक होता है व्रिहाद अध्योगिक छेत्र जो थोड़ देर पहले मैंने आपको बताया एक होता है मध्यम अध्योगिक छेत्र एक होता है लगु अध्योगिक छेत्र और एक होता है सुक्षम अध्योगिक छेत्र व्रिहाद अध्योगिक छेत्र क्या बताया मैंने जिस अध्य अगर वहीं पचास से सो हेक्टेर के बीच है किसी अध्योगिक छेत्र का छेत्र फल तो आता है लगु में और सुक्ष्म में आता है ऐसे अध्योगिक छेत्र जिसका छेत्र फल सुन्य से आगे और पचास हेक्टेर के बीच तब उसको बोलते हैं सुक्ष्म में अध्योगिक छेत्र में आता है राइपूर जीला कही भनपूरी उसके बाद आते हैं लगु में बहुत सारे जगें हैं प्रस्ण पर आते हैं उसके इसाब से मैं आपको डील करता हूं प्रस्ण में क्या पूछा है? सुक्ष्म अध्योगिक छेत्र में भनपूरी नाम लिया यह यह क्या है? अध्या मध्योगिक छेत्र reverse वो भी अद्योगिक छेत्र ही है लेकिन वो सुक्षम, मध्यम और लगू उद्योगों के विकास के लिए है लेकिन ये अद्योगिक छेत्र किसी भी प्रकार के चाहे अल्टरा मेगा हो चाहे मेगा हो दो भी हो सुक्ष माहsan लगुम अध्यम जो भी तो भनपुरी तो मध्यम है ये जो तीफरा है भी लासपूर का और ये जो महरूम कला है राज्यनानगाओं का ये दोनोगे के तोनों लगु अध्योगिक छेत रहे मतलब ये भी नहीं होगा तो आफसान एक ही बचा महरूम खूर्द ये भी राजनान गाओं में ही है राजनान गाओं का महरूम खूर्द सुक्ष मौध योगिक छेतर है प्रस्न है अगला सुमेलित नहीं है दिया हुआ है खमरिया, कोरिया, जीजाम गाओ, धमतरी, कापन, जानगीर चापा, महुआ पाली, रायगड ये जो प्रस्न दिया हुआ है, एक्चॉल में है ये IIDC, Integrated Infrastructure Development Center IIDC पर्योजना बोलते हैं इसी को ये आया कहां से, तो भारत सरकार के कानून से MSME, भारत सरकार का एक कानून है Micro, Small, Medium, Enterprises सुक्चम, लगू, मद्यमुद्योगों के विकास के लिए कानून बनाया गया भारत सरकार के द्वारत जिसको MSME Act बोलते हैं इसी MSME Act में प्रावधान किया गया है IIDC पर्योजना की मतलब एक ऐसा Geographical Area जहां पर सुक्चम, लगू, एवं मद्यमुद्योगों के विकास को प्रमोट क्या जा सके पुरसाहित क्या जा सके और ये जो है MSME कानून के तहत भारत सरकार का सुक्चम, जो मंत्राला है वो MSME के लिए IIDC पर्योजना के तहत इस IIDC के Development के लिए एकी क्रित अदोसा रचना विकास के अंद्र के इस्थापना के लिए परियोजना लागत का जो परियोजना लागत होगा, कास्ट होगा, उसका 60% या अधिक्तम या बोल रहूँ, अधिक्तम 6 करोर रूपए की रासी अनुदान देती है अनुदान की रूप में प्रदान करती भारत सरकार, कोई भी IIDC सेंटर इस्थापित करना है उसके लिए अगर हम बात करें, तो हमारे यहाँ इस IIDC सेंटर को जो रेगुलेट कर रहे हैं, जिसको हम नोडल एजनसी बोलते हैं, वो है CSIDC यही IIDC के इस्थापना संचालन के लिए जिम्मेदार है, उसको बोलते हैं नोडल एजनसी अब मैं बात करें हूँ IIDC कौन-कौन से है 26 गड़ में, अगर हम 36 गड़ के IIDC सेंटर की बात करें, तो जीला क्या दहार पर इसको याद रखना है, पर इच्छा के द्रिष्टी कौन से है कि कौन-कौन से जीला में IIDC सेंटर संचाली थी, बस्तर डिविजन की कहानी है, स सबसे निचे सुक्मा, दुर्ग डिविजन की बात करें, तो दुर्ग डिविजन है पांच जीला है, हमारे काम का केवल एक जीला है, कबिर्धाम, मलबाई IIDC बताने के लिए, यहाँ है जीले, पांच, काम का केवल तीन जीला है, रायपूर, महासमूद और धमतरी, पांच और काम का है हमारे IIDC के लिए अगर हम बोले, तो IIDC काम का है हमारे दो, एक कोरिया और दूसरा सुरजपूर, देखें अगर IIDC सेंटर, तो कोरिया से कहानी है, कोरिया में है परसगड़ी, सुरजपूर में है नयनपूर, गिरवर गंज, यहाँ मुंगेली की बात करें तो यहाँ पर है खमरिया राइगर में है मौहा पाली सियार पाली कभीर धाम में हरीम चप्रा जान्द की चांपा यहीं से ले ले, जान्द की चांपा में है कापन फिर रायपूर में है अभ़नपूर धमतरी में है जी जामगाओं महासमुन में है बिरकोनी कांकेर में है लखनपूरी दंतेवाडा में है टेकनार ये आई-आई-डी-सी सेंटर है भाई अब सबका कुछू ना कुछू तो जियोगराफिकल एरिया होगा ही ना पुछ ना कुछ तो भगोलिक छेत्रफल होगा ना ये भी तो एक इंडस्टियाल एरिया ही है लेकिन इसमें अब्जेक्ट क्या है सुक्छ में लगू मध्यम उद्योगों को इस्थापित करना है उसको प्रमोट करना है तो इसका भी तो कुछ ना कुछ एरिया होगा तो ये का लगी महत्तु यह यही होना ची आगे बढ़ाके देख लेते हैं जी जांगी चापा में सभी है मौहापाली या सियार पाली रायगण में यह भी सभी है तो उत्तर है अमारा option A प्रस्ण है अक्टूबर 2021 की स्थिती में 36 गड की उर्जाउत्पादन छमता है अब हम 36 गड की उर्जाउत्पादन छमता की बात करें और आपको दिया रहेगा वो date अक्टूबर 2021 की स्थिती में मैं बात कर रहा हूँ हमारी जो छमता है वो है 29 84.7 मेगावाट ये 36 गड़ गौवर्मेंट की उर्जोग पाजन चंता है 36 गड़ गौवर्मेंट वो रहो मतलब समाजना है CSPG CL 36 गड़ इस्टेट पावर जनरेशन कमपनी लिमिटेड उसकी क्यापसिटी है अब ये जनरेशन करती है दो महत्पून उर्जा एक थर्मल ताप दूसरा हाइडरल जल विद्दूत और जो दोनों में सामिल नहीं है उसको अन्यमें रखा गया है इस 29 चोरासी का 28-40 मेगावाट हमको ताप विद्दूत उर्जा की रूप में प्रात्थ होता है मलब CSPG CL इतनी छमता का इतना थर्मल की रूप में जनरेट करती है 138.7 मेगावाट जल विद्दूत उर्जा की रूप में होता है और जो 6 मेगावाट है वो हमको अन्य की रूप में मिलता है अन्य कहने का मतलब भोरम देव जो हमारा सहकारी सक्करकार खाना है रामहेपूर, बोडला तहसील, जीला, कबिरधाम में वहाँ से सहुत्पात, बाई प्रोड़क्ट जो उस सक्करकार खाना से जो खोई निकल रहा है गन्ने का उसी से 6 मेगावाट एनरजी जनरेट क्या जा रहा है वर्स 2006 से इसी को बोलते हैं भोरमदे को जनरेशन तो अन्य वही है, भोरमदे वाला बाकिये जल विद्दूत है, जो 4 परियोजना है हमारे हैं और ये ताप है, तो ताप की परियोजना हमारे हैं दो जीलों में चल रहा है, एक तो हमारा जीला है कोर्बा जिसको 36 गण में पावर हाउस बोलते है उर्जा रासधानी, और एक जीला है जांजगीर चापा अब कोर्बा में दो जगों से जनरेशन है कोर्बा पूर्व और कोर्बा पस्चिम तो जो पस्चिम क्यों लिख रहा हूं, वहाँ पावर प्लांट है हस्दो ताप इद्दुद परियोजना बोलते है 210 मेगावाट के 4 उनिट, 1983 से 86 के बीच मतलब 840, फिर 500 मेगावाट का उसको विस्तार दिया गया है 2013 में, तो हो गया कितना? 840 और 51340, पस्चिम क्यों पूर्व क्यों पूर्व क्यों पूर्व क्यों है स्यामा प्रशाद मुखर जी, जो ताप इद्दुद परियोजना 2007 में शुरू है 500 मेगावाट, 250 मेगावाट के 2 उनिट, वो पूर्व क्यों है तो कूर्वा से पस्चिम और पूर्व में जनरेट होता है 1000 मेगावाट जो है, वो जानगीर चापा के मडवा थर्मल पावर प्रोड़ेक्ट से जनरेट होता है और इसी का नाम रखा गया है अटल बिहारी वाचपई जी के नाम पर अटल बिहारी वाचपई ताप इद्दुद परियोजना कहा है, मडवा में जिसकी केपेसिटी है 1000 मेगावाट और 1000 मेगावाट है तो 500 मेगावाट के दो यूनिट और दोनों के दोनों वरसों 2016 में सुरू हुआ है प्रस्ण पर आते हम, प्रस्ण में क्या पूछा गया है, अक्तूबर 2021 किस्थिती में 36 गण में उर्जय उत्पादन छमता है तो अभी आपको बताया 29.7 मेगावाट तो 29.84 आपको अपसाने में दीख रहा है उत्तर यही होना चीए 28.40 मेगावाट ये क्या है भाईया अभी बताया ये है उसमें 7.7 को हटा दे तो ये है थर्मल और 32.20 पहले था मतलब कब पहले मतलब ये यर जो सुरू नहीं हुआ था 2021 उससे पहले था मतलब मैं ये बोलू कि दिसंबर 2020 तक हमारी छमता ये थी लेकिन हमारी छमता आज एक जन्वरी के बाद से 2021 या कितना होगे 29.84 उस्तर है हमारा अपसान एक प्रशन है मडवत आप विद्दुद पर्योजना निमनलिकित में से किस जीला में इस्तित है तो अभी मैंने आपको बताया जांगीर चांपा में मडवत थर्मल पावर प्लांट इस्तित है जिसका नाम क्या है अटल बिहारी वाचपई जी के नाम पर 1000 मेगावाट इसकी छमता है 500 मेगावाट के दो यूनिट है और दोनों के दोनों वर्स 2016 से कमिशनिंग है शुरू हुआ है अगला प्रशन है हमारा वर्स 2021 में केंद्री विद्दुद प्राधिकरन के प्रतिविदन के अनुसार प्लांट लोड फैक्टर पी एलेफ में 36 अगर हम इस 2021 की बात करें तो इस 2021 में हमारी स्थिती जो है वो तीसरी है प्लांट लोड फैक्टर में हम जो भी ताप विद्दुद गरी है जितने भी राज्य या केंदर सासित प्रदेश में उसका प्लांट लोड फैक्टर कैल्कुलेट करती है ये केंद्री पूछेगा कि क्या स्थिती तो हम कहां है उलेकिन एक выпtes पूछेगी किसी मंद को लेकर तो मंद को लेकर पूछेगी तो सर्वेम दिया है उसको लेकर पूछेगी में दिया हुआ है अक्टूबर 2021 में प्लांट लोड फैक्टर में. 36 गड़ की स्थिती है क्योंकि जो सर्वे में दिया है वहीं से प्रश्ण उठेगा ये भी सर्वे में ही दिया है 20-21 में हम तीसरा है तो अक्टूबर 21 में हम कौन से है तो मैं बोला हर महिना जारी करता है वो रिपोर्ट तो जब सर्वे संकलित हुआ होगा तो अक्टूबर का महिना कर रिपोट रहा होगा उसी को सर्वे में में चूथा है तो इसके अकॉर्डिंग हमारी स्थिती चौथी है तो आपको दो इन्फॉर्मेशन मिला यहां से 20-21 में हम क्या है तीसरा है और अक्टूबर 2021 में हम चौथा है यही मैं बात करूं 19-20 की तो ह अगला प्रस्ण है मुख्यमंत्री उर्जा प्रवाह योजना का संबंध है ओप्शन ए विद्धूत अधोसर रचना के सुद्रिणी करन से हाफ बिजली बिल योजना से और द्योगिक बिजली की प्रतिपूर्ती से उपरोक्त सभी से इसका उत्तर है ओप्शन ए विद्ध अधोसर रचना के सुद्रिणी करन से 36 गड़ गौर्मेंट के द्वारा विद्धूत छेत्र में अधोसर रचना के विकास और विद्धूती करन को बढ़ावा देने के लिए ही मुख्यमंत्री उर्जा प्रवाह योजना की सुर्वात की गई है तो इसका उत्तर क्या है वि इतने भी हमने आपको टॉपिक्स बताये थे एक तो बोले थे क्रिशी एवं शिचाई दूसरा द्याय आपको बोले थे हम हम खनी संसाधन की स्वावब या और चार अध्याय के ज़ने प्रस्तुत इसमें में आपको अगर किसी भी प्राकार द्मेंट हो तो कमेंट ज़रू लोगों को शेयर करिए और पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा मिलते हैं आप से अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ तब तक के लिए जै जोहार जै चतिसगर